हलो फ्रेंट्स वेलकम टो टोपर्स विलेज अभी हम कर रहे हैं चप्टर क्वाडिटिक एक्वेशन ठीक है इसमें बाइस प्लिटिंग लिल्टम हो चुका पहले कम्पिटिंग दे स्क्वाइर मेंथड अभी इसके अंदर चल रहा है और क्वाडिटिक फॉर्मला यहाँ पर तो इनके रूट समय बताने हैं question number 3 first part इसमें लिकाए x-1 by x is equal to 3 ठीक है और यहाँ पर condition है x is not equal to 0 तो वह तो आएग गयाएगी क्योंकि यहाँ पर divide में दिख रहा है यहाँ पर x यहाँ पर खड़ा है तो वह नहीं होना चीए है इसको solve करते हैं तो सबसे पहले यह modified equations है quadratic वाली तरीकों से इसका answer देंगे कोई सी भी method लगा सकते हैं इसके अंदर बोला नहीं है कि कौन सी method से करना है तो कोई सी method से कर सकते हैं फिर भी अभी हमने जो latest सीकी है जो quadratic formula हमने देखा है वो सबसे fast है ठीक है और splitting middle term भी काभी fast होती तो हम quadratic formula से भी इसको try करते चलेंगे इसका अब कैसे solve करेंगे पहले इसको lcm लेते हैं ऐसे equation का अब सबसे पहले lcm लो अगर नीचे की side x है तो x यहाँ वाला यह इसके पास चला जाएगा तो x square minus 1 equal to कितना आ गया 3 आ गया यह x उसके पास पेस दो तो x square minus x equal to कितना हो गया 3x हो गया ठीक है तो इस 3x अरे यहाँ पर क्या एगा यहाँ पर 1 आएगा यहाँ पर क्या एगा वन आएगा इस 3x को इदर लिया हो तो क्या बना x square minus 3x minus 1 equal to 0 यह 3x आके इनके बीच में आता आएगा ठीक है यहाँ पर रख लेना अब यह by splitting middle term नहीं होगा इसको ना यह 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 तो completing the square method से कर सकते हैं या फिर formula इस इका होता होता है x equal to minus b plus minus under root of b square minus 4ac upon 2a a यह है b यहाँ पर है c यहाँ पर है इसके अदर फूट कर देते है x equal to x equal to क्या बनेगा यह x equal to बनेगा minus b plus minus under root of b square, तो b कितना है minus 3 तो यहाँ पर minus 3 आजाएगा, यहाँ पर minus 3 आजाएगा, फिर minus 4a और यहाँ पर क्या आजाएगा, c, a कोन है a है, यहाँ पर एक स्कूरा कॉपशन टो 1 ठीक है, फिर c, c कोन है यहाँ पर constantum minus 1, divide by 2a, 2 into 1 ठीक है, यहाँ यहाँ इसको sol कर लेते है, minus minus plus 3, plus minus under root of 3 का square कितना हो गया, 9 minus, देखो minus यह है और minus वो है, तो minus minus multiply हो रहे हैं सारे के सारे, तो plus हो जाएगा, 4 into 1 into 1 4 ही रहेगा, divide by 2 तो कितना answer आया यह, 3 plus minus under root of 9 plus 4 कितना हो गया, 9 plus 4 ऐसे मत लिख देना कि यहाँ पर 3 plus 2 आ जाएगा, वो गलत हो जाएगा 9 plus 4 कितना होता है, 13 बस ही ऐसे पढ़ा रहेगा, ठीक है यह अपना answer हो गया, x की value 3 plus वाली भी ले सकते हैं, 3 plus root 13 by 2 भी सही है और 3 minus root 13 by 2 यह भी सही है, ठीक है बढ़ते हैं, next part की तरफ next part दे, वो कैसा है, यह भी quantity equation तो नहीं दे रहा है, यहाँ पर इस type से लिख रहा है, तो इसमें क्या करेंगे, हम सबसे पहले LCM लेंगे, तो solve करते हैं, इसको equation लिखता हूं में 1 upon x plus 4 minus 1 upon x minus 7 equal to 11 upon 30, और यहाँ पर conditions given x should not be equal to minus 4 और 7, x अगर इनके बराबर हो गया, तो नीचे के side 0 बन जाएगा तो ओ condition यहाँ पर बचाने के लिए देती, इनका लेते हैं LCM, LCM इधरी ले लो या फिर चाहो तो इस number को उधर भेज के भी उनका LCM भी ले सकते हो, हम मैं इनका LCM इधरी लेके दिखाता हूँ इन दोनों का LCM, यह अलग number यह अलग number, तो अलग-अलग numbers का LCM क्या हो जाएगा, उनका multiplication यह x minus 7 उसके पास ला गया x minus 7, minus यह x plus 4 उसके पास x plus 4 equal to 11 by 30 ठीक है, इसको इसको solve करते हैं x minus 7, यह bracket खुलेगा तो minus x minus 4 divide by, इसको खोलते हैं x into x, x square x into minus 7, minus 7x x into 4, plus का 4x, 4 into minus 7, minus का 28 11 by 30, यहाँ पर पहुंचे हम तो x x cancel हो गया उपर minus 7, minus 4 कितना हो गया minus 11, निचे x square यह कितना हो गया minus 3x minus 28 equal to 11 upon 30 देखो, यह वाला 11, इस 11 को cut कर देगा, यहाँ पर क्या बज़ ज़एगा यह 1 बज़ ज़एगा, यहाँ पर minus है तो अगले में लिखते हैं क्या बज़एगा equation देख लीजे, यहाँ पर क्या है equation x square minus 3x minus 28 minus 1 upon x square x square x square minus है minus 3x minus 28 equal to 1 upon 30 अब इसको थोड़ा simplify करते हैं cross multiply कर देते हैं, और काफी देर तक यहाँ पड़ा रहेगा 30 देरा ज़एगा, तो minus 30 और यह नमबर उधर चला ज़एगा तो x square minus 3x minus 28 आ गया ठीक है, अब हाँ, इस minus 30 को उधर ले जाते है तो 0 equal to कितना हो गया, x square minus 3x minus 28 plus 30 आ जाएगा यहाँ पर इधर आके plus का हो जाएगा इस नमबर को थोड़ा से solve कर लेते हैं यह क्या बनेगा, x square minus 3x minus 3x minus 28 और plus का 30 तो plus का कितना जाएगा, 2 equal to 0, अब इसको चाहो तो by splitting middle term कर लो चाहो तो formula लगा दो कुछ भी कर लो यहाँ पर question छोटा ही है तो splitting middle term से कर सकते हैं, यह हो सकता है मुझे पता है, यह हो जाएगा अगर आपको यह से पता नहीं जलता तो आप quadratic formula भी लगा के देख सकते है, quadratic formula से कर लो इसको x equal to minus b plus minus under root of b square minus 4ac upon 2a तो x equal to minus b b का काम कोण कर रहा है, minus 3 plus minus under root of b square minus 4a और c, यहाँ पर आजाएंगे numbers divide by 2a b का का काम कोण कर रहा है, minus 3 4a, a का का काम कर रहा है, 1 c, c किज़े को होन है, 2 नीच आथा 2a a को होन है, 1 तो x equal to 3 plus minus under root of 3 square कितना होता है, 9 minus 4 to 8 divide by 2 तो कितना बचाएं, 9 minus 8 कितना होता है, 1 1 का under root कितना होगा, 1 3 plus minus under root 1 तो यह 1 ही लिख देता हूं में, direct इसको, divide by 2 एक बार plus का sign ले लो, तो x कितना हैगा 3 plus 1 by 2 और एक बार minus का sign ले लो, तो x कितना हैगा 3 minus 1 by 2 x कितना आगया फिर यहांपर, 3 plus 1 कितना होगया, 4 by 2, 4 by 2 कटेका तो कितना होगया, 2 answer आगया, यहांपर 3 minus 1 कितना होगया, 2 by 2, तो x कितना होगया, 1 आगया, इस type से हम इसको solve कर लेंगे, ठीक है, यह modified equations थी, और quadratic बनाने के बाद तो आप इसको किसी से भी solve कर सकते हो, ठीक ह I hope यह आपको समंद में आ गया होगा, बाकिकी question आपको अगले videos में मिल जाएंगे, thank you so much